Welcome to the channel RB fantasy seven. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमेरिकन बास्केटबॉल लीग का जो फाइनल मैच खेले जाने वाला है डेनवर वर्सेस मियामी के बीच में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फाइनल टीम और फाइनल अपडेट जो रहेंगे फाइनल लाइनअप आने के बाद आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर, जिसकी लिंक मैंने आपको देकर रखी है कमेंट बॉक्स में। अगर लिंक वर्क नहीं करती तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और आप मेरे टीम से खेल रहे हो तो मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा 11CHALLENGERS एप्लीकेशन पर खेल लेना। इस एप्लीकेशन की लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, क्योंकि क्रेडिट इशू नहीं होता तो उसके चलते यहाँ पर विनिंग थोड़ी सी आसान होती है। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट इस एप्लीकेशन के भी आपको मिल जाएंगे। बात करेंगे आज के मैचेस के बारे में, जो कि यहाँ पर फाइनल मैचेस की इन दोनों टीम के बीच में सात मैचेस की सीरीज़ है। जो टीम चार मैच विन कर लेंगी वो टीम यहाँ पर फाइनल विन कर लेंगे। अभी तक दोनों टीम के बीच में चार मैचेस हुए, तीन मैच डेनवर ने विन किए और सिर्फ एक ही मैच मियामी ने विन किया है। अगर आज का मैच डेनवर विन कर लेते तो एनबीए फाइनल की जो विनर रहेंगी वो रहेंगी डेनवर। और डेनवर अपने होम में खेल रहे तो होम एडवांटेज डेनवर के पास है, क्योंकि लास्ट के दस जो मैच खेले अपने होम में सिर्फ एक मैच हारी और जो एक मैच हारी वो इसी टीम के अगेंस्ट यहाँ पर हारी है। तो मियामी हो सकता है आज का मैच आपको विन करते हुए भी देखने को मिलेंगे, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है वो है यहाँ पर डेनवर आज का मैच यहाँ पर फिर से विन कर कर फाइनल विन कर सकती है। बात करेंगे डेनवर की तरफ से प्रोबेबल स्टार्टिंग लाइनअप। इस टीम की तरफ से कोई चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे नहीं। जमाल मोरे स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से, जो कि बॉल हैंडलिंग का काम संभालते हैं। काल्डवेल पॉप स्टार्ट करेंगे shooting guard small forward section से Mitchell Porter junior, power forward section से एरोन गॉर्डन और निकोला जोकिच स्टार्ट करेंगे सेंटर पोजीशन से। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। अभी सेम लाइनअप के साथ इस टीम के अगेंस्ट यहाँ पर परफॉर्मेंस किसने दिया है, निकोला जोकिच इस टीम के टॉप स्कोरर है, तो एसपी चॉइस इनसे बेटर ऑप्शंस और कोई आपको मिलेगा नहीं। एरन गॉर्डन का अभी तक का परफॉर्मेंस टॉप क्लास का रहा है, तो इनको भी आप अपनी टीम में रखकर चल सकते हो। जमाल मोरे अभी तक जितने भी मैचेस इस टीम के अगेंस्ट खेले सभी मैचेस में दस या फिर दस से ज़्यादा असिस्ट इन्होंने दिए, तो असिस्ट प्लस पॉइंट दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस देकर आ रहे। 11CHALLENGERS एप्लीकेशन पर इनको ट्राई कर लेना। ड्रीम पर ट्राई करना ऑलमोस्ट यहाँ पर इम्पॉसिबल है, क्योंकि क्रेडिट इशू काफ़ी ज़्यादा है। क्यों इम्पॉसिबल है वो भी हम यहाँ पर आपको बाद में बताएंगे। काल्डवेल आपने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन एक ऐसा प्लेयर है जो कंटिन्यूसली आपको या तो बहुत पॉइंट देगा या फिर कुछ भी नहीं देगा, तो थोड़ा सा रिस्की पिक आपके लिए रहेगा। मिचेल पोर्टर जूनियर अभी तक जो चार मैचेस खेले गए इस टीम के अगेंस्ट, इस चार में से बस एक ही मैचेस में इन्होंने परफॉर्मेंस दिया, बाकी के तीन मैचेस में इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आए नहीं। उसके चलते यहाँ पर मिचेल पोर्टर जूनियर को मैं अपने स्मॉल लीग टीम में ड्रॉप कर कर आज के मैचेस में चल चलने वाला हूँ। निकोला जोकिच मेरे टीम में रहेंगे, आरोन गॉर्डन मैं भी यहाँ पर मैं काल्डवेल पॉप को प्रेफरेंस दूंगा। ग्रैंड लीग अगर यहाँ पर आप खेलते हो तो जमाल मोरे और मिचेल पोर्टर जूनियर दो बेस्ट ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। दोनों टीम के स्टार प्लेयर है, लेकिन मिचेल पोर्टर जूनियर का परफॉर्मेंस नहीं, Jamal Murray due to credit issue यहाँ पर मैंने इनको ड्रॉप करने का रिस्क लिया है। लास्ट मैचेस का जो प्लेयर परफॉर्मेंस है उसके चलते यहाँ पर आप देख सकते हैं जमाल मोरे हर एक मैचेस में परफॉर्म देकर आ रहे, लेकिन एरन गॉर्डन कंटिन्यूसली इस टीम के अगेंस्ट परफॉर्मेंस दे रहे। निकोला जोकिच के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं, पॉइंट रिबाउंड और असिस्ट तीनों सेक्शन से आपको एक्टिव देखने को मिलेंगे। अभी तक के टॉप स्कोरर है इस सीजन में और एम वी पी प्लेयर है। काल्डवेल पॉप ने लास्ट मैच में अच्छा दिया, लेकिन रेगुलरली इस प्लेयर की तरफ से परफॉर्मेंस आता नहीं। फील्ड गोल से काफ़ी कम शॉट्स इन्होंने लिए थे, तो शूटिंग से इतना बेटर नहीं, लेकिन यहाँ पर डिफेंस में थोड़ा सा बेटर ड्रीम इलेवन पॉइंट इन्होंने दिए थे। मिचेल पोर्टर जूनियर कंटिन्यूसली तीन मैचेस में स्ट्रगल किया है। लास्ट मैचेस में भी दस फील्ड गोल से शॉट्स लेते, चार ही इनके कनेक्ट हो पाए थे, रिबाउंड भी कुछ खास आए नहीं थे। इलेवन पॉइंट के चलते काफ़ी कम स्कोर, क्योंकि यहाँ पर इनके क्रेडिट जो होते इलेवन पॉइंट फाइव क्रेडिट है, उसके चलते यहाँ पर एक कम स्कोर आप इससे कह सकते हो। ये हुई इस टीम की तरफ से स्टार्टिंग लाइनअप। अगर टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ की बात करें तो बेंच से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सबसे पहले यहाँ पर डेनवर नगेट्स की तरफ से तीन ही बेंच प्लेयर देखने को मिलेंगे, जो कि आपको क्रिश्चियन ब्राउन, जो कि क्रेडिट शॉप में जेफ ग्रीन और ब्रंस ब्राउन, ये तीन बेस्ट बेंच प्लेयर है जो कि यहाँ पर रेगुलरली इस टीम की तरफ से खेलते हैं। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है यहाँ पर ब्रंस ब्राउन, डिफेंस में भी काफ़ी अच्छा कर लेते हैं और लास्ट मैच इनकी शूटिंग भी काफ़ी अच्छी रही थी। जेफ ग्रीन एक डिफेंसिव प्लेयर है, लेकिन लास्ट मैचेस में इतना ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं, इवन लास्ट मैच में इनको टाइम भी अच्छा मिला था, क्योंकि यहाँ पर जो इनके बड़े प्लेयर है निकोला जॉकिस, उन्होंने यहाँ पर फाउल किए थे। पांच कंटिन्यूसली फाउल करने की वजह से यहाँ पर निकोला जॉकिस को थोड़ा सा यहाँ पर जो लास्ट का हाफ होता है, लास्ट के बारह मिनट होते हैं, बारह मिनट में निकोला जॉकिस प्रोबेबली आपको टोटली टाइम खेलते हुए देखने को मिलते हैं, लेकिन लास्ट मैचेस में फाउल करने की वजह से इनकी जगह पर इन्होंने जेफ ग्रीन को लाया था और जेफ ग्रीन की तरफ से कुछ खास आया नहीं। क्रिश्चियन ब्राउन लास्ट मैचेस में मिचेल पोर्टर जूनियर ने स्ट्रगल किया था तो क्रिश्चियन ब्राउन को भी काफ़ी अच्छा टाइम मिला था। परफॉर्मेंस देख सकते हो कुछ खास आया नहीं, स्टील और ब्लॉक के चलते ठीक ठाक ड्रीम इलेवन पॉइंट आप इसे कह सकते हो। जेफ ग्रीन को टाइम मिला था, परफॉर्मेंस आया नहीं, लेकिन ब्रंस ब्राउन जो है तो इस टीम के अगेंस्ट हर एक मैचेस में इन्होंने परफॉर्म दिया है, तो आज के मैचेस के लिए भी हो सकते हैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, क्योंकि यहाँ पर एक डिफेंस तो कर ही रहे लेकिन शूटिंग से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देकर दे रहे हैं। ये हुआ डेनवर की तरफ से starting lineup plus bench strength. बात करेंगे मियामी की तरफ से। मियामी की तरफ से विंसेट आपको स्टार्ट करते हुए देखने को मिलेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से, शूटिंग गार्ड पोजीशन से मैक्स स्ट्रूस, स्मॉल फॉरवर्ड सेक्शन से Jimmy Butler, power forward section से केविन लव और सेंटर पोजीशन से स्टार्ट करेंगे बेम एडिबायो। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। इस टीम की तरफ से रेगुलरली जो परफॉर्मेंस आ रहा है वो आ रहा है बेम एडिबायो की तरफ से, और उसके बाद अगर कोई प्लेयर परफॉर्मेंस दे रहा है तो वो दे रहा है यहाँ पर जिमी बटलर। लेकिन यहाँ पर बेम एडिबायो के एक आपको स्टैट्स बता दूँ, जब भी बेम एडिबायो अपने होम से बाहर खेलते हैं यानी अवे मैचेस खेलते हैं तब तब इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आए। इसका ये भी एक रीज़न हो सकता है क्योंकि उसमें जब भी यहाँ पर अपने होम के बाहर जाते तो ये पूरी टीम इतना कुछ खास कर नहीं पाती। जिमी बटलर जैसे प्लेयर भी इवन स्ट्रगल करते, लेकिन अभी तक की फाइनल में सबसे बेस्ट थ्री पॉइंटर शूटर जो टीम है तो वो है यहाँ पर मियामी, ये है यहाँ पर अपनी मियामी हीट्स। तो मियामी हीट्स को आप अंडर एस्टिमेट कर नहीं सकते क्योंकि इनके पास थ्री पॉइंटर शूटर काफ़ी अच्छे हैं, जिसमें से यहाँ पर मैक्स स्ट्रूस इनके सबसे बेस्ट थ्री पॉइंटर शूटर है। अभी तक यहाँ पर इस फाइनल में इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आया नहीं, लेकिन एक ऐसा प्लेयर है जो कभी भी आपको परफॉर्मेंस देकर दे सकता है। ग्रैंड लीग खेलो तो इनको ज़रूर ट्राई कर लेना। विंसेट ने भी पहले कुछ दो मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस दिया, पिछले दोनों मैचेस में इनकी तरफ से कुछ खास परफॉर्मेंस आया नहीं, लेकिन फिर भी एक आठ क्रेडिट का प्लेयर स्टार्ट कर रहे हैं, आप इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। अगर स्टार्ट अच्छा मिल गया तो ये प्लेयर ऐसा है कि यहाँ पर मोर देन थर्टी मिनट भी आपको खेलता हुआ देखने को मिलेगा।
जिमी बटलर टीम का स्टार प्लेयर है, लेकिन अभी तक जो फाइनल की सीरीज़ है वहाँ तक इंप्रेसिव परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया नहीं। कंटिन्यूसली बेम एडेबायो अपनी टीम के लिए बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं। केविन लव का भी कुछ हाल ऐसा ही रहा था, लास्ट मैचेस में टोटली इन्होंने स्ट्रगल किया था। फोर्थ हाफ जो रहा था लास्ट हाफ वहाँ जहाँ पर इनके थ्री पॉइंटर एक दो शॉट्स कनेक्ट हो गए थे, उसके चलते यहाँ पर इनकी तरफ से शूटिंग से थोड़े से बेटर पॉइंट आए थे और बाकी टोटली ये फ्लॉप रहे थे। ना ही इनकी तरफ से ज़्यादा कुछ रिबाउंड आए थे, ना ही असिस्ट और स्टील और ब्लॉक। लास्ट मैचेस में इनकी थ्री पॉइंटिंग चली थी लास्ट के कुछ यहाँ पर मिनट में, उसके चलते इनकी तरफ से कुछ अच्छे पॉइंट आए, अदरवाइज यहाँ पर इन्होंने भी टोटली स्ट्रगल किया है। जिमी बटलर डिसेंट सा कह सकते हो क्योंकि इतना बेस्ट नहीं, क्रेडिट काफ़ी ज़्यादा हाई है, लेकिन बेम एडेबायो एक ऐसा प्लेयर है जो कंटिन्यूसली अपने टीम के लिए परफॉर्मेंस देकर आ रहा है फाइनल में। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आज के मैचेस के लिए भी। विंसेंट की तरफ से लास्ट मैच में शूटिंग से थोड़ा सा स्ट्रगल किया है, लेकिन इससे पहले कुछ मैचेस में इनकी तरफ से बेस्ट परफॉर्मेंस आया था। सेम परफॉर्मेंस रहा है मैक्स स्ट्रूस का, ये इस टीम की तरफ से बेस्ट थ्री पॉइंटर शूटर है। लास्ट मैच में इन्होंने चार फील्ड गोल से शॉट्स लिए थे, जिसमें से इनके तीन थ्री पॉइंटर थे और तीनों इनके यहाँ पर मिस हुए थे, उसके चलते ज़्यादा टाइम यहाँ पर ये खेले नहीं। अगर यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में दो ही प्लेयर है जो परफॉर्मेंस दे रहे हैं, यहाँ पर बेम एडेबायो और जिमी बटलर। बाकी कभी कभी यहाँ पर परफॉर्मेंस कुछ मैचेस में आया है विंसेंट की तरफ से, टोटली फ्लॉप रहे मैक्स स्ट्रूस और केविन लव का भी परफॉर्मेंस कुछ खास आया नहीं। तो इन दोनों के सब्स्टिट्यूशन पर आपको जो बेंच सब्स्टिट्यूट प्लेयर देखने को मिलेंगे, एक तो यहाँ पर आपको लाउरी देखने को मिलेंगे और उसके बाद विंसेंट की जगह पर यहाँ पर मैक्स स्ट्रूस की जगह पर ये डंकन रॉबिन्सन को लाते हैं, या फिर आज के मैचेस में टाइलर हीरो इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है। अगर यहाँ पर ये प्लेयर खेलता है तो शायद ज़्यादा कुछ मिनट खेलेंगे ना, क्योंकि इंजरी से बैक कर रहा है। मैच इंपॉर्टेंट है लेकिन फिर भी चांसेस कम रहेंगे। और मार्टिन जैसे प्लेयर है, इनको यहाँ पर बेंच से टाइम मिलने के चांसेस है। मेन प्लेयर जो है तो वो है यहाँ पर लाउरी और मार्टिन, इन दोनों प्लेयर को आप अपने ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग टीम में प्रेफरेंस दे सकते हो। Duncan Robinson grand league pick रहेंगे क्योंकि ये भी थ्री पॉइंटर शूटर है, अगर इनकी थ्री पॉइंटिंग शूटिंग चल गई तो काफ़ी अच्छे पॉइंट देंगे। लास्ट मैचेस में कोडी जेलर और हाइली स्मिथ जैसे प्लेयर है जिनको कभी कभी टाइम मिलता है, उनको भी चाहो तो आप एक रिस्क के साथ ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, लेकिन ज़्यादा इन दोनों प्लेयर को मैं रिकमेंडेड करूँगा नहीं। लास्ट मैचेस का जो प्लेयर परफॉर्मेंस है, मार्टिन को टाइम काफ़ी अच्छा मिला था, परफॉर्मेंस डिसेंट से आया था, लेकिन लाउरी की तरफ से कंटिन्यूसली इस टीम के अगेंस्ट परफॉर्मेंस आ रहा है और जब भी यहाँ पर बेंच से खेले more than twenty five minute twenty five plus minute इन दोनों प्लेयर को मिल रहा है, तो इन दोनों को चाहो तो आप अपने स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पर ये हुई दोनों टीम की तरफ से स्टार्टर प्लस यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ। ओवरऑल जो मेरी डेमो DREAM11 TEAM रहेंगी, जहाँ पर निकोला जॉकिस और बेम एडेबायो ये मेरी एसपी और पीपी रहने वाले, तो ये दोनों मेरे टीम में रहेंगे। और कंटिन्यूसली जो परफॉर्मेंस आ रहा है एरन गॉर्डन, इनको मैंने अपनी टीम में रखा है। स्मॉल फॉरवर्ड सेक्शन से मार्टिन को मैंने अपने टीम में रखा है क्योंकि यहाँ पर मिचेल पोर्टर जूनियर कंटिन्यूसली दोनों मैचेस में फ्लॉप होकर आ रहे हैं due to credit issue Jimmy Butler और उसी के साथ साथ मैंने जमाल मरे इन दोनों प्लेयर को ड्रॉप किया है। लाउरी को मैंने अपनी टीम में रखा है, विंसेंट को मैंने अपनी टीम में रखा है। शूटिंग गार्ड पोजीशन से क्रिश्चियन ब्राउन को मैंने अपनी टीम में रखा है। बचेंगे इलेवन क्रेडिट जहाँ पर मैंने ब्रंस ब्राउन को अपनी टीम में रखा है। ये मेरी एक demo DREAM11 team last matches और रिसेंटली मैचेस के स्कोर कार्ड के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर ये टीम बनाई। बाकी मैं रिस्क लेना तो चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पर लास्ट मैचेस में रिस्क चला नहीं, जैसे कि यहाँ पर Mitchell Porter junior last match में चले नहीं थे और ना ही चले थे लास्ट मैचेस में मैक्स स्ट्रूस। दोनों बेस्ट प्लेयर है, दोनों प्लेयर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, लेकिन फिलहाल आज के मैचेस में मैं सेफ जा रहा हूँ। इन दोनों की तरफ से पिछले कुछ मैचेस में परफॉर्मेंस आया नहीं, उसके चलते मैंने इनको ड्रॉप किया। लेकिन अगर यहाँ पर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो इन दोनों प्लेयर को आप अपने टीम में ज़रूर ट्राई कर लेना। काल्डवेल पोप भी एक ऐसा प्लेयर है जिनको यहाँ पर आप रिस्क के साथ ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। और ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो जमाल मोरे और उसी के साथ साथ आप अपने टीम में मत भूलना जिमी बटलर जैसे प्लेयर को, क्योंकि यहाँ पर इनको अगर आप पिक करेंगे तो उनको डेफिनेटली आप पीपी भी बना देना। तो ये कुछ यहाँ पर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के आपके लिए टिप्स रहेंगी। बाकी दो बेस्ट प्लेयर है जो मैंने आपको रिकमेंडेड किए ग्रैंड लीग के लिए, जो मेरी एसपी और पीपी रहने वाले, निकोला जॉकिस मेरी एसपी, बेम एडेबायो, क्योंकि बेम एडेबायो की तरफ से रिबाउंड भी काफ़ी अच्छे आते हैं और शूटिंग से भी इनकी तरफ से अभी तक का बेस्ट परफॉर्मेंस आ रहा है और अभी मैचेस में इन्होंने हमेशा से परफॉर्मेंस दिया है, तो होप आज के मैचेस में भी इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आएगा। बाकी ये मेरी मोस्टली फाइनल टीम रहेंगे, अगर लाइनअप में कोई चेंजेस नहीं हुए तो टीम सेव कर कर रख लेना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट अगर कोई मिलते तो वो मिलेंगे आपको Telegram चैनल पर, जिसके लिंक भी आपको मिल जाएंगे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में। Hope guys you have to like this video, if you have then do not forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.